जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज 17th August 2021 है। dainik jagran के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे, जो UPSC, STATE PCS या किसी भी वनडे एग्जाम के Prelims, Mains और Interview तीनों ही पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। तो आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो Subscribe कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना है, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और वीडियो को निश्चित तौर पर लाइक कर दें। देखो, अफगानिस्तान में जो वर्तमान में क्राइसिस चल रही है, ऐसा क्राइसिस मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखा है। और ये क्राइसिस इस तरह से आप समझ सकते हो कि एयरफोर्स की एक पायलट यहाँ से एक विमान जा रही थी यूएस एयरफोर्स की, और उसमें उसके पीछे हज़ारों लोग भाग रहे थे। कुछ लोग इसके पहियों वगैरह पर लटक गए थे, जब विमान कुछ ऊंचाई पे गई तो वहाँ से वो लोग गिर गए। तो इस तरह के क्राइसिस जो है आपने कभी नहीं देखा होगा, ना कभी सुना होगा। उस तरह का क्राइसिस वर्तमान में चल रहा है अफगानिस्तान में। तो कुछ पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ, इसको देख सकते हैं। और अफगानिस्तान तालिबान का जो इशू है, इस इशू को लेकर के एक स्पेशल वीडियो मैंने बनाया था, उस वीडियो को जाकर के आप लोग देख सकते हैं। आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि आखिर तालिबान क्या है, तालिबान को किसने बनाया था, तालिबान के क्रिएशन क्यों हुआ था। तालिबान के पहले भी सरकार रही थी अफगानिस्तान में 1996 से लेकर के 2001 तक। 2001 में जब अमेरिका में आतंकवादी हमला हुआ था, 9/11 की घटना हुई थी अमेरिका में, उसके बाद जो है अमेरिका ने तालिबान को सत्ता से बेदखल कर दिया था अफगानिस्तान में। और उसके बाद 2001 से लेकर के अमेरिकी सैनिक लगातार बने हुए थे अफगानिस्तान में और तालिबान को कंट्रोल कर रहे थे। लेकिन जैसे ही अमेरिकी सैनिक वहाँ से निकले, वैसे ही तालिबान का एक बार फिर से कब्जा हो गया अफगानिस्तान पे। और मात्र सेवेंटी फाइव थाउजेंड, पचहत्तर हज़ार तालिबानी आतंकवादियों के सामने में साढ़े तीन लाख से अधिक अफगानिस्तान के ट्रेंड सैनिक ने आत्मसमर्पण कर दिया, वो भी बिना लड़े हुए। बिना लड़े हुए साढ़े तीन लाख से अधिक अफगानिस्तानी सैनिकों ने आत्मसमर्पण कर दिया। तो ये सोचने वाली बात है। बाकी देखो, भारत सरकार ने भी तालिबान अफगानिस्तान से जितने भी अपने सैनिक हैं या अपने जितने भी कर्मचारी वगैरह हैं, उसको निकालने का प्रयास कर रही है भारत सरकार भी। और भारत सरकार ने जो है इससे पहले, आज से तीन सप्ताह पहले ही एडवाइजरी जारी करके कह दिया था कि जो भी लोग अफगानिस्तान में हैं वो लोग छोड़ के अपने देश वापस लौट जाएं, भारत लौट जाएं। देखो, तालिबान को लेकर के यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट मैं आपके साथ ज़रूर डिस्कस करूँगा। वर्तमान में अगर आप देखोगे, पाकिस्तान काफ़ी जश्न मना रहा है तालिबान का जिस तरह से कब्जा हुआ अफगानिस्तान में। तो तालिबान को बनाया था पाकिस्तान ने, पाकिस्तान वर्तमान में जश्न मना रहा है, लेकिन ये जश्न अधिक दिन तक टिकने वाली नहीं है, क्योंकि तालिबान का ही एक पार्ट है, वो है तहरीक पा-, तालिबान पाकिस्तान, टी टी पी इसे कहा जाता है, टी टी पी।
तहरीक तालिबान पाकिस्तान है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने, आपने सुना होगा कुछ दिन पहले लगभग 25 पाकिस्तान के सैनिकों को मार दिया था। इससे पहले भी कई सारी आतंकवादी घटनाएं कर चुका है पाकिस्तान में टीटीपी। देखो, बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको ये होना चाहिए, तालिबान आखिर क्या है, तालिबान क्या चाहता है। तो तालिबान बेसिकली चाहता है कि शरिया कानून को जो है फिर से लागू किया जाए, फिर से इम्प्लीमेंट किया जाए। आज से हज़ार वर्ष पहले या 1500 वर्ष पहले जो मुस्लिमों का कानून था, उस मुस्लिमों के कानून को फिर से इम्प्लीमेंट किया जाए। ये बेसिकली तालिबान का एक इशू है, तालिबान का एक सोच है, तालिबान का एक दृष्टिकोण है। अफगानिस्तान में जो तालिबान है, यानी अफगानी, अफगानी तालिबान जो है, उसके लिए समर्थन करता है पाकिस्तान, जिसको गुड टेररिज्म कहा जाता है नॉर्मली। और अपने यहाँ जो तालिबान है जिसे टीटीपी कहा जाता है, उसका विरोध करता है पाकिस्तान, जिसे बैड टेररिज्म कहा जाता है। तो इसलिए भारत ने कहा था पहले कभी कि पाकिस्तान गुड टेररिज्म और बैड टेररिज्म के बीच के भेद को समाप्त करे। ये डिफरेंस नहीं रहना चाहिए कि क्या गुड टेररिज्म है, क्या बैड टेररिज्म है। टेररिज्म जो भी होता है, आतंकवाद जो भी होता है, वो बैड टेररिज्म ही होता है। तो अगर तालिबान स्ट्रांग होता है अफगानिस्तान में, जैसा कि हो चुका है, तो इसका निश्चित तौर पे पाकिस्तान पे असर होगा। टीटीपी भी पाकिस्तान में स्ट्रांग होगी और टीटीपी की लगातार मांग होगी कि शरिया के नियमों के अनुसार, शरीयत के नियमों के अनुसार पाकिस्तान को इम्प्लीमेंट किया जाए, पाकिस्तान में उसे लागू किया जाए। इससे क्या होगा कि जितने भी लोग हैं उसके अधिकार छीन जाएंगे। आपको दाढ़ी रखना अनिवार्य हो जाएगा, बुर्का आपको पहनना, महिलाओं के लिए बुर्का पहनना अनिवार्य हो जाएगा, रात के समय में आप रोड पे नहीं निकल सकते हैं, रोड पे निकलेंगे तो आपको मार दिया जाएगा। तो इस तरह की घटनाएं अफगानिस्तान में कॉमन हो जाएगी और इसका इम्पैक्ट कहीं ना कहीं पाकिस्तान पे भी पड़ेगा, भारत पे भी इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि जितने भी आतंकवादी संगठन हैं, अलकायदा जैसे आतंकवादी संगठन है, उसका निश्चित तौर पे समर्थन है तालिबान को, और अलकायदा भारत में आतंकवाद फैलाने का काम करती है, तो भारत में भी इसका असर काफ़ी पड़ने वाला है। बिना शैक्षणिक डिग्री के ही कुशल मानव संसाधन है किसान, तो ये हमारे देश के कृषि मंत्री का कहना है। देखो, एक Prelims पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे, ये याद रख लेना कि राष्ट्रीय राजधानी के पूसा परिसर में, पूसा कृषि एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट में, जो यहाँ पे है राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संस्थान ब्यूरो, राष्ट्रीय पादप अनु अनुवांशिक संस्थान ब्यूरो की स्थापना किया गया। कृषि मंत्री के द्वारा राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संस्थान ब्यूरो की स्थापना किया गया दिल्ली के पूसा परिषद में।
अब ये जो संस्थान है ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा संस्थान है। राष्ट्रीय जीन बैंक के रूप में इसकी स्थापना किया गया है। ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा संस्थान है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा जीन बैंक है। और सबसे बड़ा जीन बैंक अगर आप देखोगे तो जापान में, जापान में सबसे बड़ा जीन बैंक है। और उसके बाद जो दूसरा जीन बैंक का निर्माण किया गया है वो इंडिया में किया गया है। वनडे एग्जाम वगैरह में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, स्टेट पीसीएस के प्रीलिम्स वगैरह में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाकी इसको आप लोग एक बार देख सकते हैं, इसको एक बार पढ़ लेना आप लोग। भारत और अमेरिका के अहम क्षेत्रों में अधिक सहयोग की जरूरत। तो इंडिया और यूएसए रिलेशन को लेकर के स्पेशल मैंने वीडियो बनाया था। उस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि भारत यूएसए के बीच में क्या-क्या पॉजिटिव रिलेशन है, क्या-क्या नेगेटिव रिलेशन है, क्या-क्या सकारात्मक संबंध है, क्या-क्या नकारात्मक संबंध है, कहाँ दोनों देश एक दूसरे का सहयोग करते हैं और कहाँ दोनों देश एक दूसरे का विरोध करते हैं। वो वीडियो आपको पड़ा होगा हमारे यूट्यूब चैनल पे, उसको जा कर के देख लेना आप लोग। देखो, कल हमने एक वीडियो बनाया था प्राइम मिनिस्टर मोदी के जो संबोधन थे सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे के अवसर पे, जो उनका लाल किला के प्राचीर से संबोधन हुआ, उस संबोधन पे हमने एक वीडियो बनाया था। इकतीस पॉइंट में हमने एनालिसिस किया था कि प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो भाषण था और उनका जो भाषण था आगामी 25 वर्षों की एक रूपरेखा तय किया था या तय करेगी। उन्हीं भाषण में एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट था कुपोषण के से किस तरह से लड़ना चाहिए। कुपोषण से लड़ने का सबसे कारगर उपाय जो है वो है फूड फोर्टिफिकेशन या फोर्टिफाइड चावल। क्या होता है, मैं डिटेल से एनालिसिस करूंगा यहाँ पे आपके साथ। देखो, फूड फोर्टिफिकेशन को आपको समझना चाहिए कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार फूड फोर्टिफिकेशन का आशय खाद्य पदार्थों में एक या अधिक सूक्ष्म पोषक तत्वों की जानबूझ के की जाने वाली वृद्धि है ताकि पोषक तत्वों की न्यूनता में सुधार या निवारण किया जा सके तथा स्वास्थ्य लाभ पहुंच सके। मतलब जैसे मान लो चावल है तो हम ऐसा चावल का उत्पादन करें जो चावल में अधिक मिनरल हो, जो चावल में जिंक हो, जो चावल में आयरन हो पर्याप्त मात्रा में, जो चावल में विटामिन पर्याप्त मात्रा में हो, जो चावल में मिनरल्स पर्याप्त मात्रा में हो, इस तरह का चावल का हम उत्पादन करें। तो इसी के ही कहा गया फूड फोर्टिफिकेशंस। मतलब ऐसा चावल जिसका अनुसंधान किया जाए जिसमें सब कुछ हो, जिसमें आयरन हो पर्याप्त मात्रा में, जिसमें पोटेशियम हो पर्याप्त मात्रा में, जिसमें जिंक हो पर्याप्त मात्रा में, जिसमें मिनरल्स हो पर्याप्त मात्रा में, जिसमें विटामिन हो पर्याप्त मात्रा में, उसे ही कहा गया फूड फोर्टिफिकेशन। अब देखो 2024 तक जन वितरण प्रणाली और मिड डे मील में फोर्टिफाइड चावल का प्रयोग करेगी।
तो ये जो कल प्राइम मिनिस्टर मोदी का संबोधन था उसी के अनुसार अब कार्य किया जा रहा है और उसी में एक कार्य किया जा रहा है फूड फोर्टिफाइड चावल को लेकर के। 2024 में जितना भी जन वितरण प्रणाली में हम चावल उपयोग करते हैं या देते हैं लोगों को, उस चावल में जो है और साथ ही साथ मिड डे मील में जो चावल देते हैं उसमें फूड फोर्टिफाइड चावल का प्रयोग करेंगे। हमारे देश में खाद्यान्न की कमी नहीं है, खाद्यान्न पर्याप्त मात्रा में है, पर्याप्त मात्रा में हम लोगों को खाद्यान्न देते हैं। लेकिन मान लो कि अगर खाद्यान्न जो देते हैं, चावल मान लो लोगों को देते हैं, उस चावल में पर्याप्त मात्रा में अगर मिनरल्स हो तो कुपोषण की समस्या समाधान हो जाएगी। उस चावल में पर्याप्त मात्रा में आयरन हो तो चावल कुपोषण की समस्या समाप्त हो जाएगी। तो 2024 तक जितना जन वितरण प्रणाली के माध्यम से हम चावल देंगे या मिड डे मील के माध्यम से जो चावल हम देंगे उसमें हम फूड फोर्टिफाइड चावल का प्रयोग करेंगे। अब देखो चावल को ही सबसे पहले टारगेट क्यों किया गया? चावल की जगह मान लो दाल को टारगेट किया जा सकता था, दाल को फूड फोर्टिफाइड दाल बनाया जा सकता था या फूड फोर्टिफाइड गेहूं बनाया जा सकता था। तो उसका रीज़न है, उसका रीज़न है कि पैंसठ परसेंट लोगों का मुख्य भोजन भारत में चावल है और जन वितरण प्रणाली के तहत इक्यासी करोड़ लोगों को, 81 करोड़ लोगों को जो है प्रतिवर्ष 3.50 करोड़ टन चावल का वितरण किया जाता है। तो सबसे अधिक भारत में चावल का इस्तेमाल किया जाता है। आंगनबाड़ी केंद्रों में जो गर्भवती महिला है और बच्चे हैं उसको 8.5 करोड़ गर्भवती महिलाओं और बच्चों को चावल दिया जाता है और साथ ही साथ मिड डे मील के माध्यम से 10.4 करोड़ बच्चों को चावल की आपूर्ति किया जाता है। ये सब डाटा है, इसको कहीं नोट कर सकता है। तो चूंकि चावल का प्रयोग इतना अधिक होता है इसलिए सबसे पहले टारगेट किया गया है कि फोर्टिफाइड चावल को बनाया जाए। अब देखो कुछ डाटा हमारे पास। पहला डाटा ये कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार भारत में पेट भरने के बावजूद कुपोषण की स्थिति काफ़ी ख़राब है। मतलब लोगों का पेट भर रहा है, पर्याप्त हमारे पास खाद्यान्न है, लेकिन फिर भी पोषण की स्थिति काफ़ी ख़राब है, कुपोषण काफ़ी बढ़ रहा है। हर दूसरी महिला एनीमिया का शिकार है। एनीमिया मतलब होता है रक्त की कमी होता है, आयरन के कारण एनीमिया का होता है रोग। तो हर दूसरी महिला जो है एनीमिया का शिकार है और हर चौथा बच्चा कुपोषण का शिकार है। सत्तर परसेंट आबादी को निर्धारक पोषक तत्व का पचास परसेंट ही मिल पाता है, यानी सत्तर परसेंट जो हमारी आबादी है उसको जितना पोषक तत्व मिलना चाहिए उसका पचास परसेंट या उससे कम ही मिल पाता है। पाँच वर्ष से कम आयु के जितने बच्चों की मृत्यु होती है उसमें अड़सठ परसेंट बच्चों की मृत्यु कुपोषण के कारण होती है। भोजन में आयरन की कमी यानी एनीमिया की जो समस्या है उस समस्या के कारण हर साल जीडीपी का एक परसेंट नुकसान होता है, अथवा दूसरे शब्दों में कहें तो 1.35 लाख करोड़ का नुकसान प्रत्येक वर्ष होता है।
भोजन में आयरन की कमी, यानी चावल में हम आयरन की कमी के कारण 1.35 लाख करोड़ का प्रत्येक वर्ष नुकसान होता है। और साथ ही साथ एक और डाटा है कि अगर हम कुपोषण के दूर करने के लिए एक रुपया खर्च करते हैं तो हमें चौंतीस रुपया से अधिक का रिटर्न होता है। तो निश्चित तौर पे कुपोषण की समस्या सरकार के लिए सबसे बड़ा समस्या है। अगर एक रुपया खर्च करेंगे तो चौंतीस रुपया की हमें प्राप्ति होगी। तो इस आधार पर सरकार वर्तमान में कुपोषण को दूर करने के लिए प्रयासरत है और खर्च कर रही है। और उसी के तहत प्राइम मिनिस्टर मोदी का एक विजन है फोर्टिफाइड चावल, इसके माध्यम से हम कुपोषण को दूर कर सकते हैं। बाकी इसको आप लोग देख सकते हो, इसको एक बार पढ़ लेना आप लोग। बेंगलोर का I I S C Indian Institute of Science Bangalore को जो है देश का सर्वोत्तम संस्थान घोषित किया गया है। एक बार इसको भी देख सकते हैं, academic ranking of world university के द्वारा इसको घोषित किया गया। आईवीएफ से जन्मे बच्चों को आ, से सिर्फ आ, सिर्फ माँ का अधिकार केरल हाईकोर्ट। तो इसमें बच्चों के जो पिता है उसका नाम का घोषणा नहीं किया जाएगा। देखो आईवीएफ क्या होता है, आईवीएफ होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। आपने एक मूवी देखा होगा विकी डोनर। विकी डोनर में क्या होता है कि जो डोनर होता है विकी, वो अपना स्पर्म डोनेट करता है और स्पर्म डोनेट करने के बाद जो है उसको इनबिल्ट किया जाता है महिलाओं में और इस तरह से बच्चों का जन्म होता है। तो इसी टेक्निक को कहा जाता है I B I V F, in vitro fertilization. तो ऐसे कंडीशन में कहा गया जो डोनर होंगे, शुक्राणु डोनर होंगे या स्पर्म डोनर होंगे, उसका नाम का घोषणा नहीं किया जाएगा, उसके नाम को गुप्त रखा जाएगा। सिर्फ बच्चों पे जो है माँ का अधिकार होगा, पेरेंट्स का अधिकार नहीं होगा, पिता का अधिकार नहीं होगा, क्योंकि पिता एक डोनर है, राइट। मुल्ला बरादर को अब को लेकर अभी सतर्क रहेगा भारत। ये व्यक्ति जो आपको दिख रहा है मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, ये अफगानिस्तान के भावी राष्ट्रपति हैं या राष्ट्रपति बनने वाले, तालिबान के राष्ट्रपति, तालिबान की तरफ से अफगानिस्तान के ये राष्ट्रपति होंगे और इसको लेकर के भारत सतर्क रहेगा। एक बार देख सकते हैं इसको, ये पूरा का पूरा पेज डेडिकेटेड है तालिबान को लेकर के। शांति के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल तत्काल कदम उठाए, भारत ने आग्रह किया यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल क्योंकि क्योंकि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की अध्यक्षता अगस्त 2021 में भारत ही कर रहा है। हैती में भूकंप से मरने वालों की संख्या बारह सौ संतानवे पहुंचा। कल मैंने आपको बोला था कि हैती का लोकेशन आप लोग देख लेना, आज मैं लोकेशन आपको दिखा देता हूँ।
देखो ये नॉर्थ अटलांटिक सी है और यहाँ पे ये जो कैरेबियन कंट्री है, ये सारे के सारे जो कंट्री है इसको कैरेबियन कंट्री कहा जाता है। यहाँ पे कैरेबियन सी भी आपको दिख रहा है और यहीं पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको हैती मिल जाएगा। डोमिनिक रिपब्लिक के जस्ट सटा हुआ है ये हैती, ये जो देश है इसी देश को नाम है हैती। तो हैती का लोकेशन आपने देख लिया, डोमिनिक रिपब्लिक से जस्ट ये बाउंड्री शेयर करता है और कैरेबियन कंट्री है, साथ ही साथ नॉर्थ अटलांटिक सी में ये आता है। तो ये बेसिक लोकेशन है जो आपको जानकारी होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे जो एक न्यूज़ है काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, उइगर के लिए दुबई में भी चीन का हिरासत केंद्र। जिस तरह से उइगर के लिए चीन में हिरासत केंद्र है, 10 लाख से अधिक उइगर मुसलमानों को जेल में बंद किया हुआ है, उसी तरह से दुबई में भी चीन इस तरह का सेंटर बनाया हुआ है जहाँ पे उइगर को लेकर के एक हिरासत केंद्र रखा हुआ, वहाँ पे उइगरों से पूछताछ वगैरह किया जाता है। तो उसको देख सकते हैं आप, काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, ये मुझे भी पहली बार पता चल रहा है। अमेरिकी धोखे की कीमत चुकाता अफगानिस्तान, तो एक बार इसको देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। देखो वर्ल्ड अभी अमेरिका को क्रिटिसाइज़ कर रहा है और अमेरिका का कहना है कि अफगानिस्तान को खुद लड़ना होगा। आप सोच कर देखो कि पचहत्तर हज़ार सैनिक के सामने में, पचहत्तर हज़ार तालिबान के जो आतंकवादी है उसके सामने में साढ़े तीन लाख से अधिक अमेरिकी अफगानिस्तान की फौज ने सरेंडर कर दिया। तो आप ये सोच के देखो कि अफगानिस्तान की फौज अगर चाहती, अफगानिस्तान की फौज सक्षम थी लड़ने के लिए, इसके पास आधुनिक हथियार थे, इसके पास एयरक्राफ्ट वगैरह था, सब कुछ था, लेकिन बावजूद ये लड़ने की इच्छा जाहिर नहीं की। तो अफगानिस्तान की सुरक्षा के लिए अफगानिस्तान फौजियों को लड़ना होगा, ये अमेरिका का कहना। अमृतकाल की विदेश नीति, तो विदेश नीति का दो तीन पॉइंट यहाँ काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बाकी इसको पढ़ लेना, चूँकि यहाँ पे इस न्यूज़ में दिया हुआ है 1947 के बाद जो है गुट निरपेक्ष आंदोलन भारत का नींव था विदेश नीति का, उसके बाद इंदिरा गांधी की क्या नींव स्थिति रही है और उसके बाद वर्तमान की क्या स्थिति है और आगामी 25 वर्षों में हम किस तरह से विदेश नीति को अपनाएंगे। देखो विदेश नीति को लेकर के एक हेनरी किसिंजर थे, अमेरिका के विदेश मंत्री थे ये, इन्होंने स्टेटमेंट दिया था और इसका स्टेटमेंट काफ़ी, कोटेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन्होंने कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में ना तो कोई अस्थायी दोस्त होता है और कोई ना ही अस्थायी दुश्मन ही होता है, बल्कि अस्थायी हित नहीं होता है। यानी इंटरनेशनल रिलेशन में ना तो आपको परमानेंट फ्रेंड होगा और ना ही आपका परमानेंट एनिमीज होगा, ना तो परमानेंट दोस्त होगा ना ही परमानेंट दुश्मनी होगा, बल्कि आपका परमानेंट हित निहित होगा, आपके परमानेंट जो इंटरेस्ट है वो निहित होगा। तो ये कहना था अमेरिका के विदेश मंत्री का।
अब देखो इस न्यूज़ में जो डिस्कस किया गया है वो डिस्कस किया गया है कि अमृत काल में विदेश नीति भारत की किस तरह से होनी चाहिए, यानी आगामी 25 वर्ष में नाइनटीन फोर्टी ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक भारत की विदेश नीति किस तरह से होनी चाहिए। तो इन्होंने कहा है कि चार तत्वों की आवश्यकता है, कूटनीतिक सफलता के लिए हमें चार तत्वों की आवश्यकता है। एक तो सैन्य शक्ति होना चाहिए मजबूत, यानी हम अपने सेना को मजबूत करें, हम अपने एयरक्राफ्ट को मजबूत करें, हम अपने रक्षा के सेक्टर में भारत किस तरह से आत्मनिर्भर बने वो काम करें। दूसरा है कि सामरिक साझेदारी मजबूत करनी चाहिए। अमेरिका के साथ जिस तरह से हम सामरिक साझेदारी मजबूत कर रहे हैं, जिस तरह से हम फ्रांस के साथ सामरिक साझेदारी मजबूत कर रहे हैं, अरब देशों के साथ जिस तरह से हम सामरिक साझेदारी मजबूत कर रहे हैं। साथ ही साथ इन्होंने कहा है कि निरंतर आर्थिक विकास होना चाहिए और सॉफ्ट पावर होना चाहिए, यानी हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होना चाहिए और सॉफ्ट पावर भी होना चाहिए। ये चार चीज़ होना चाहिए वर्तमान में कूटनीतिक सफलता के लिए, और इसी को इन्होंने अपने एडिटोरियल में डिस्कस किया है, यही चार पॉइंट। देखो यहाँ पे दिया हुआ ये चारों पॉइंट, एक तो सैन्य शक्ति होना चाहिए, सामरिक साझेदारी होना चाहिए, निरंतर आर्थिक विकास होना चाहिए और सॉफ्ट पावर को बढ़ावा देने वाली रणनीति होना चाहिए। सॉफ्ट पावर में क्या होता है, जैसे योगा हो गया वो भारत के सॉफ्ट पावर के तहत आता है। इसी तरह से गांधी जी हो गया, गांधी जी को भारत के सॉफ्ट पावर का आधार स्तंभ कहा जाता है, क्योंकि गांधी जी की जब 150वीं जयंती मनाई गई तो ये जो है 150 से अधिक देशों में मनाई गई, यानी गांधी जी 150 से अधिक देशों में पूजे जाते हैं, जाने जाते हैं। तो गांधी जी भी भारत के सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी का बहुत बड़ा आधार स्तंभ है। भारत का कल्चर भी भारत के सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी का आधार स्तंभ है। बहुत जगह आप देखा होगा कि अपने होली मनाया जाता है, दीपावली मनाया जाता है बहुत सारे देशों में। तो ये क्या है, ये सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी का आधार स्तंभ माना जाता है। प्रवासी श्रमिकों की कल्याण के लिए सार्थक प्रयास, तो यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा आपके साथ डिटेल में कि प्रवासी श्रमिकों के लिए सरकार ने क्या-क्या प्रयास किया और यहाँ पे इस एडिटोरियल में क्या-क्या पॉइंट दिया हुआ। तो सबसे पहले तो आपको ये जानो कि एक विचारक रहे हैं रेवेंस्टीन, फ्रेंच स्कॉलर थे, और इन्होंने अपनी किताब लिखी थी लॉ ऑफ माइग्रेशन। 1989 में लॉ ऑफ माइग्रेशन अपनी किताब लिखी थी, और इस किताब में इन्होंने कहा था कि पुश पुल का सिद्धांत दिया था कि जो माइग्रेशन की घटना होती है, जो प्रवासन की घटना होती है, पुश और पुल पे निर्भर करता है। पुल मतलब होता है खींचना, पुश मतलब होता है धक्का देना। अब देखो पुश मतलब क्या हुआ, जैसे किसी भी जगह का जातिवाद वहाँ का पुश फैक्टर होता है। जैसे मान लो गांव में जो है जातिवाद की समस्या होती है और जातिवाद से त्रस्त होकर एक व्यक्ति शहर पहुँचता है, शहर में जातिवाद की समस्या इस तरह से आपको नहीं दिखेगी। दूसरा है कि शिक्षा, शिक्षा की स्थिति गांव में काफ़ी ख़राब है, बच्चों को वो शिक्षित नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए उसको शहर मूव करना होगा। शहर में जाएंगे तो अपने बच्चों को शिक्षित कर पाएंगे। स्वास्थ्य की समस्या, गांव में स्वास्थ्य इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव नहीं है, अच्छा नहीं है, तो वैसे कंडीशन में ये पुश फैक्टर है, ये उसको जो है जो है शहर की ओर मूव करते हैं, यानी गांव से उसको गांव से हटाते हैं, क्योंकि गांव में स्वास्थ्य सुविधा नहीं है, शहर जाएंगे तो उसको स्वास्थ्य सुविधा मिलेगी। इसी तरह से रोज़गार की समस्या, गांव में रोज़गार नहीं है, शहर जाएंगे तो रोज़गार मिलेंगे। तो ये सारे के सारे पुश फैक्टर हैं जो उसको धक्का देते हैं कि आप शहर में जाइए, और शहर की कई सारी सुविधाएं उसको आकर्षित करते हैं, उसे पुल फैक्टर कहा जाता है। अब देखो 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार इंडिया में जो है 45 प्रवासी श्रमिक हैं, 45 करोड़ प्रवासी श्रमिक हैं 2011 की जनगणना के अनुसार। 2013 में यूनेस्को के अनुसार जीडीपी का 10% योगदान देते हैं, तो जीडीपी का 10% योगदान भारत के प्रवासी श्रमिक देते हैं। आर्थिक समीक्षा 2018-19 कहता है कि 93% मजदूर जो है असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं। असंगठित क्षेत्र क्या हुआ कि संगठित क्षेत्र नहीं है, जैसे ठेला वाला हो गया असंगठित क्षेत्र हो गया, पान वाला हो गया, चाय वाला हो गया, ये सारे के सारे असंगठित क्षेत्र हैं और 93% मजदूर जो है असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं। अब देखो यहाँ पे इस एडिटोरियल का पे रिटर्न होते हैं। इस एडिटोरियल में बताया गया कि सरकार प्रवासी श्रमिकों के कल्याण के लिए क्या क्या काम कर रही है। तो सबसे पहला काम आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत ही संजीवनी पैकेज दिया गया था केंद्र सरकार के द्वारा प्रवासी श्रमिकों के लिए, जिसमें मजदूरों के लिए मुफ्त अनाज की घोषणा किया गया था, पुनर्वास की घोषणा किया गया था, रोजगार में वृद्धि की घोषणा किया गया था, ये सारा का सारा काम किया गया था। कल हमने डिस्कस किया था एक योजना के बारे में, स्वनिधि योजना। स्वनिधि योजना प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी अपने भाषण में डिस्कस किया गया था। तो ये भी प्रवासी श्रमिकों के लिए ही लाया गया था, क्योंकि जो जितना भी ठेला वाला होता है, फेरी वाला होता है, ये उसके लिए लाया गया था ये योजना। और ज़्यादातर ठेला वाला या फेरी वाला जो होगा वो प्रवासी श्रमिक ही होता है। साथ ही साथ मनरेगा के तहत चालीस हज़ार करोड़ रुपए अधिक आवंटित किया गया था प्रवासी श्रमिक जो घर लौट रहे थे तो उनको घर पे रोजगार देने के लिए, उसको अपने क्षेत्र में रोजगार देने के लिए, अपने जिला में रोजगार देने के लिए, अपने गांव में रोजगार देने के लिए चालीस हज़ार करोड़ रुपए अधिक आवंटित किया गया था। अब देखो असंगठित कार्य बल की मदद करना, तो सरकार प्रवासी श्रमिकों का डेटा कलेक्शन पे काम कर रही है। और साथ ही साथ देखो डाटा कलेक्शन जरूरी क्यों है, क्योंकि कोरोना महामारी के समय में जितने भी प्रवासी श्रमिक घर लौट रहे थे, सरकार उसकी अच्छे से मदद नहीं कर पा रही थी। तो उसका एक सबसे बड़ा रीज़न था कि सरकार के पास एग्जैक्ट डेटा नहीं था कि कौन प्रवासी श्रमिक है, कौन नहीं है, कितने प्रवासी श्रमिक कहाँ पर रह रहे हैं, नहीं रह रहे हैं, और साथ ही साथ उनका अकाउंट नंबर क्या है, ये सारा का सारा इन्फॉर्मेशन, ये सारा का सारा डेटा नहीं था। तो सरकार इसको लेकर के सजग हो रही है और डेटा कलेक्शन पे काम कर रही है। आर्थिक समीक्षा 2018-19 के अनुसार तिरानवे परसेंट, नाइन्टी थ्री परसेंट जो है असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं, सिर्फ सात परसेंट जो है श्रमिक संगठित क्षेत्र में काम करते हैं। और देश में 45 करोड़ टोटल जो है प्रवासी श्रमिक हैं।
कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने जो है असीम पोर्टल लॉन्च किया। असीम मतलब होता है आत्मनिर्भर कुशल कर्मचारी नियोक्ता मानचित्रण। तो ये पोर्टल लॉन्च किया प्रवासी श्रमिकों के लिए। भारत के विभिन्न राज्यों ने अपने घर लौटे प्रवासी श्रमिकों के लिए वंदे भारत मिशन के तहत घर लौटने का प्रबंधन किया और साथ ही साथ जितने भी लोग घर लौटे थे उसके कौशल कार्ड का पंजीकरण करवाया गया। तो कौशल कार्ड जिस जो घर लौटे हैं उसका कौशल कार्ड का पंजीकरण करवाया गया और एक तरह से उसका डेटाबेस अपडेट किया गया है कि उसका एग्जैक्ट डेटाबेस सरकार के पास रहे। साथ ही साथ ये काम राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने एक ऑनलाइन डैशबोर्ड राष्ट्रीय प्रवासी सूचना प्रणाली को विकसित किया है और ये भी राष्ट्रीय प्रवासी सूचना प्रणाली भी ये भी डेटाबेस कलेक्शन में सरकार की मदद कर रही है। इसके अलावा देखोगे आप एक देश एक राशन कार्ड योजना, यानी बिहार के प्रवासी श्रमिक अगर मान लो बेंगलोर में रह रहे हैं तो वहाँ पर भी राशन कार्ड के माध्यम से वो पीडीएस सिस्टम का यूज कर सकते हैं, राशन ले सकते हैं सरकार के द्वारा। तो ये है प्रवासी श्रमिकों की सहायता के लिए सरकार ने क्या-क्या काम किया है उसी के बारे में इंफॉर्मेशन था जो इस आर्टिकल में दिया हुआ है। इसको आप लोग डिटेल से पढ़ सकते हैं। बिजनेस पेज पे काफ़ी कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ तो नहीं दिख रहा है, बस इसको एक बार आप लोग देख लेना। देखो स्क्रैप पॉलिसी आई है, लगातार देश भर में स्क्रैप पॉलिसी डिस्कस हो रही है। तो स्क्रैप पॉलिसी को लेकर के हमने डिस्कस किया था, उसी के संबंधित ये न्यूज़ है। स्क्रैप पॉलिसी क्या होता है कि आपके जो वाहन है, मान लो 20 साल पुराने वाहन है, वो बेकार हो चुके हैं, तो उसको बेच दीजिए आप, और उसको बेचिएगा तो नेक्स्ट जो गाड़ी आप परचेज करेंगे उस गाड़ी जो परचेज करेंगे उसमें कई सारी छूट आपको मिलेगी, उसमें रोड टैक्स में आपको छूट मिलेगी। तो उसी को लेकर के सरकार स्क्रैप पॉलिसी लाई थी। तो इससे क्या होगा कि आपके जो पुरानी गाड़ी हैं या पुराने जो कबाड़ हैं उसको बेचेंगे तो आपको प्रॉफिट होगा निश्चित तौर पे, और जो नई कंपनी, कंपनी उस कबाड़ को परचेज करेगी तो वो अपने अनुसार नई नई गाड़ी में जो है कुछ पार्ट का यूज कर सकती हैं, उसी कबाड़ से कुछ पार्ट का यूज अपने नई गाड़ी में यूज कर सकते हैं। तो रिसाइकलिंग प्रोसेस भी देश भर में होगा। तो उसी को लेकर के न्यूज़ है, ये इसको एक बार देख सकते हैं। चलिए इतना ही न्यूज़ था आज हमारे पास। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.